जुक्त करते यह सब्सक्राइब नाव और प्रेस दपेल आको नेवर मिसें अपडेटी है तो आप सभी का मेहनराज के ओफिस एल यूटूब चैनल पर so very good morning everyone good morning Jagdamba Good morning Rahul Shuti Renu CR 007 Mosmee Ganesh everyone very good morning so जितने भी लोग connect हुए है एक बर पटा-फट से आपक्र दिजिए वीडियो को like और शेयर कर दिजिए जिसे और भी लोग हमारे साथ connect हो सके हैं ना okay yeah very happy नौरात्री everyone जितने भी लोग connect हुए है सबको happy नौरात्री चलिए सो स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास में हम रिसकस करेंगे 25 और 26 सेप्टेंबर के टॉप मुस्ट करन्ट अफ्यर को इसके अलावा कल की क्लास में मतलब सेटरी की क्लास में हमने जो पढ़ा था उसको हम लोग क्या करेंगे रिवाइस करेंगे ठीक है चलिए स्टार्ट करते यह स्टार्ट हो रही है ट्वंटि एक वसे स्टेमबर से और यह बैंक और सी दोनों के लिए यह आपकी बैंक के बैंक की भी बैंक ड्रेये स्टार्ट की जारी है ट्वंटि एट्ट जूब बैंक की जो बैच है इसकी जो टाइमिंग है वो 7.30 तो 9.30 है एवनिंग में और अगर SSC की बात करें इसकी जो टाइमिंग है वो मौर्निंग टू 10 अम है ठीक है इसके अलावा जो लोग बैंक की प्रिपेशन करना चाहते हैं बट उनको सिर्फ बैंगॉली और इंगलिस से आ प्राइमिंग और बैच आपके सामने हैं इन्रॉल कैसे करवाना है सिंप्ली आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं या फिर आप इस टोल फ्री नंबर पर कॉल कर सकते हैं अदर्वाइस आपका जो वन स्टॉप सॉलूसर ने क्या है योड नियर बाई ब्रांच है जो भी नियर बाई ब्रांच है आप वहाँ पर विजिट करके बहुत ही इजी वे में करवा सकते हैं तो जिन्हों ने अभी तक इन्रॉल नहीं करवाया है आप इन्रॉल करवा लीजिए बैच हमारी 28 से स्टार्ट हो रही है ओके वंस अगेन वेरी गुद मॉर्निंग बहु शेयर किया था बहुत चे लोगों ने किया था सब लोगों को अल्मोस्ट सेम ही था ये थोड़ा सा अलग था है ना अलग यह था कि कभी भी किसी को गिरा कर उससे आगे बढ़ने की कोशिस मत कीजिए अगर आपको इस थाई जीत हासिल करनी है तो अपने दम पर सफलता पान अगर आपकी जॉब मिल गई और उसके बाद आप अपने जॉब से सैटिसफाइड होगे तो जॉब तो आपको डेफिनेटली मिल जाएगी बट आप आगे ग्रो नहीं कर पाएंगे तो कभी भी किसी भी चीज़ से सैटिसफाइड मत होएगा सैटिसफैक्शन नहीं आना च सोचिएगा मुझे इससे आगे के पोस्ट पर जाना है मुझे पीओ बनना है है ना मुझे अगर आप बैंक के क्लर्क बनके जॉइनिंग करते हैं तो आपका ड्रीम होना चाहिए कि आप आर्वी आई के गवर्नर बनकी रिटायर करेंगे यह आपका डेडिकेशन होना चाहि किसी को गिरा कर उससे आगे बढ़ने की कोशिस मत करिएगा चलो ठीक है कॉंपीशन ने इनके साथ थोड़ा चीटिंग कर लेते हिनको थोड़ा क्या कर देतें कुछ भी कर देतें मतलब एक गलत तरीके से आगे बढ़ जातें तो वह कभी मत करिएगा इससे वह रिलेटेड के बाद उसकी जो strategy होती है उसको follow करने की कोसिस करती है कि हमारी खुद की strategy से तो ओ नहीं रहा है इनकी strategy को follow कर लेते में भी हमारा selection हो जाए तो ये जो आप चाथी हो ये बिल्कुल गलत होता है कभी किसी के स्ट्राटजी को follow नहीं करना चाहिए क्यों कि आप क्या कर सेक्टे हो यह आपसे कोई कोई नहीं जानता उसकता है जिसको आप फॉलोग कर रहे हो उसका कोई सब्जिक्ट आपने खुद के strategy बनानी पड़ेगी खुद के plans बनाने पड़ेंगे ठेके तो यह हो गया हमारे आज का morning thought of the day बहुत ही बढ़ियां था I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कैसे आगे बढ़ना है ना अब आते हमारे आज के champion of the day पर तो जिन लोगों ने answer comment किया था वो क्या है mention किया है ठीके चलिए तो very well done everyone congratulations आप सभी क्या है हमारे champion है और winner है अब हमारे आज के revision session पर की previous class में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था ठीक है चलिए रिवाइस करते हैं हमारी पहली headline से और हमारी जो पहली headline है वो है former voice president एम फैंकिया नाइडू has released the collection of prime minister नरेंड्र मोदी selected speeches at आकाश वानिभावन न्यूजली पीम नरेंड्र मोदी जी की speeches का जो speech का जो उन्होंने भाशर दिया था उसका एक collection उनकी speeches को collect करके एक book release की गई है किसके द्वारा एम बैंकिया नाइडू जी के द्वारा जो हमारे former vice president है ना एम बैंकिया नाइडू जी के द्वारा पीम मोदी जी के जो selected speeches है उसकी एक जो book आई है उसको क्या किया गया रिलीस किया गया कहाँ पर न्यूजली के आकाश वानिभावन में उस book का नाम क्या है ये आप लोग बताएंगे क्योंकि अभी हमने इसको Saturday को भी पढ़ा था कल ह ठीकली current affair हुआ था तो उसमें question answer भी किया था ठीक है तो उस book का नाम क्या है वो आप लुग बताएंगी नेक्स्ट अगर हम headline की बात करें तो Max Life ने क्या किया है रोहिष शर्मा और रितिका साजदे को क्या किया है अपना brand ambassador appointment किया है मतलब Max Life insurance के जो भी इसके benefits से जो भी इसक सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास very well done किसने बताए राहुल ने ओके very well done राहुल तो बुक का नाम क्या है सबका साथ सबका विकास and सबका विश्वास ठीक है इसमें PM मोदी जी के selected speeches है अब हम आते next headline पर और हमारी जो next headline है वो है third edition of लोक मन्थन प्रोग्राम inaugurated by Vice President जगदीव धंकर जगदीव धंकर जी ने क्या किया है जो लोह मन्थन प्रोग्राम है इसके 3D Edition का इन्हों ने, इनौरेशन किया कौन से एंडिसन है Third Edition है किसो मोग मंथन प्रोग्राम की बात करें और किस तो और बहु अब बहुत सारे there, लग अलग पार्ट से लोग आते और उनके जो भी डिस्प्यूट्स वगएरा होते हैं जो भी प्रॉब्लम्स वगएरा होते हैं आपस में उसको वो लोग क्या करते हैं शेयर करते हैं ठीक है क्लियर हो गया जल्दी बताइए यहीं क्लियर हुआ अब आते हैं नेक्स्ट पर इलेक्ट्रोनिक सेक्टर इसकिल काउंसिल ओफ इंडिया यह क्या है इसको और प्रॉमोट करने के लिए इंपलाइबिल्टी को इंहांस करने के लिए और यहां पर जो टेखनोलोजी डुमें से इसको इसुक्र इस से रिलेक्टी करने के लिए यहां पर में नेक्स्ट हेड्लाइन इंडिया है यहां पर शूंच भीनोर्ट तona क्यौर्य इंडियकर Сब्सक्राइब राओ पर एंदिग दा इंडियान ओलंपिक एसोसिएंट और इलेक्टोराल कॉलेज जो एलागेश्वर राओarial जी है रोच है इनके क्या क्या है। इन का नाम क्या है। took Constitution of Indian Olympic Association है इसमें जो भी amendment लाने है जो भी संसोधन करना है उसका एक roadmap आप क्या करिए प्रेजिंट करिए ठीक है तो इनका नाम क्या है इनका नाम है Justice एल नागेश्वर राओ इस इट क्लियर है क्लियर हो गया ओके चलिए नेक्स्ट हेड्लाइन पर आते हैं वर्ड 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 ने क्या किया है 350 मילयन यूजर्ड का लोन ने एप्रूब कीया है त्रीसरा अब को गुजरात करना है याद करना है और मांट किया है 350 मिलियन यू यास डॉनर किया है और किस लिए किया है तो हेल्थ सेक्टर के लिए क्लियर हो गया इस एट क्लियर ओके चलिए नेक्स्ट देखते हैं अधानी ग्रूप ओवर्टेक्स टाटा इंडिया जो इंडिया की मोस्ट वैलूड कॉंगलो मिरेट वह कौन सी बनी है अधानी ग्रूप बनी है और इन्होंने टाटा को क्या किया है पीछे छोड़ दिया है तो टाटा को पीछे छोड़ते हुए अधाने ग्रूप ये इंडिया की मोस्ट वैलूड कॉंगलो मिरेड बन गई है भारत का सबसे मोलिवान समों कौन सा बन गया है अधाने ग्रूप बन गया है क्लियर हो गया कि जल्दी बताइए क्लियर हुआ ओके चलिए अब आते हैं नेक्स्ट एड्लाइन पर और हमारी जो नेक्स्ट एड्लाइन है वो है NPCI introduces UPI payment through रूपे credit card मैंने आप लोगों को बताया था कि पहले हम लोग क्या करते थे UPI हमारा credit card से link था बड़ जो रूपे credit card था वो UPI पर available नहीं था बड़ अभी क्या है आप रूपे credit card को भी UPI से link कर सकते है ठीक है credit card तो UPI पर link हो जाता था बड़ रूपे credit card नहीं होता था अब NPCI ने क्या किया है UPI payment को रूपे credit card के थ्रू भी इंट्रोड्यूस किया है ठीक है इन Soda राजस्थान यह क्या है अमे जान क्या करेगा यह राजस्थान में 3 soda राजस्थान में को क्या करेगा jeżeli ठीक है किती तो Henri join इसका पहला utility is के अनर्जी प्रोजेक्ट है ये कहां पर सेटप करेगा राजस्थान में करेगा तो आमें जो राजस्थान फर्स्ट यूटिलिटी स्केल रेनिवेबल एनरजी डोजेक्ट, is it clear? हाँ, it's revision time, चलिए, ये भी याद हो गया, अब आते हैं हमारी आज की top headlines पर, कि हमारी आज की top headline कौन कौन सी है, अभी तक हमने क्या किया, अभी तक हमने revision किया, और अब हमाएंगे हमारी आज की top headline पर, और हमारी जो पहले headline है, वो है अतुल चतुरवेदी, elected as the first chairman of Asian Palm Oil Alliance, ठीक है, अतुल चतुरवेदी को क्या किया गया है, इनको first chairman appoint किया गया है किसका, Asian Palm Oil Alliance का, नाम याद कर लिजे पहले अतुल चतुरवेदी, किसका chairman इनको बनाया गया है, Asian Palm Oil Alliance का, clear हुआ, Asian Palm Oil Alliance is equal to, अतुल चतुरवेदी, और ये पहले chairman बने हैं इसके, या तक clear हुआ, कितना typical सा नाम लग रहा है, DMCG, है ना, ऐसा लग रहा है, exam में बूछा जाएगा कि DMCG क्या होता है, ओके, आगे आते हैं, और इसको थोड़ा detail में देखते हैं, Agible Oil Trade Association, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने 5 Palm Oil Importing जो countries हैं, South Asia में, इंडिया, पाकिस्तान, श्रेलंका, बांगलादेश और नेपाल, इन्होंने announce किया है, कि जो 5 Palm Oil Importing countries हैं, South Asia में, लाइक इंडिया, पाकिस्तान, श्रेलंका, बांगलादेश और नेपाल, इस सबने मिलकर announce किया है, कि यह क्या करेंगे, Asian Palm Oil Alliance को setup करेंगे, और इसके जो पहले chairman बन रहे हैं, इस alliance के, इसका नाम क्या है, इनका नाम है, अतुल चतुरवेदी, ठीक है, एसे नाम है दोनों का, अतुल चतुरवेदी, और इसका नाम क्या है, Asian Palm Oil Alliance, clear हुआ, Asian Palm Oil Alliance, यह इसका full form है, अतुल चतुरवेदी, इसके पहले chairman बन रहे हैं, और कौन सी countries मिलकर इसको setup कर रहे हैं, इंडिया, पाकिस्तान, श्रेलंका, बांगलादेस, और नेपाल, यह सारे नाम आपको याद होने चाहिए, इंडिया, पाकिस्तान, श्रेलंका, बांगलादेस, और नेपाल, यह नाम आपको क्यों याद होने चाहिए, क्योंकि आपसे exam में पूछा जा सकता है, कि वो 5 countries कौ कौन सी है या फिर आप से पूछा जा सकता है option देगे किन में से कौन सी कंट्री नहीं है या फिर कौन सी कंट्री है तो इंडिया पाकिस्तान श्रेलंका बांगलादेश और नेपाल ये पाच कंट्री क्या करें इन्होंने एनौंस किया है कि एसे पाम ओयल एलाउंस को सेट और इसी के पहले चेर्मेन बने हैं क्लियर हो गया नाम क्या है अतुल चतुरवेदी इतना समझ में आया जल्दी बताइए इतना समझ में आया हाँ पाचों कंट्री का नाम आप लोग याद कर लिजेगा चलिए अब आते हैं नेक्स हेड्लाइन पर और हमारी जो नेक्स हेड्लाइन है वो है वर्ल्स टॉलिस्ट ब्रिज्ट विल्ट इन हिमाचल प्रदेश दुनिया का जो सबसे उचा पुल है वो कहां पर बनेगा व वोल्ड टॉलिस्ट ब्रेस इक्वल चो हिमाचल प्रदेश दुनिया का सब से उचा पुल है कहां पर बनेगा ये हमाचल प्रदेश में बनेगा कॉपी में नोट कर लिजे वोल्ड smallest breeze is equal to Himachal Pradesh, याद हो गया? जल्दी बताईए, very good morning जिद्धान्त, चलिए, यहाँ पर देखते हैं, Himachal Kalka prepared to build the world on the Kalka Shimla Highway, यह आपका कहां पर बनेगा? यह Kalka Shimla Highway पर बनेगा, and highway finally in the midst of the last minute calm and peace in the midst of the weather condition, यह सिर्फ इतना आपको याद करना है कि यह आपका Kalka Shimla Highway पर क्या किया जाएगा? बनाया जाएगा, यहाँ पर बनाने की इसकी तयारी किया जा रही है, ठीक है? चलिए, आगे देखते हैं, यह जो आपका bridge है, है ना, यह 275 meter आपका क्या होगा? उससे भी यह क्या होगा? उचा होगा, और इसकी जो height है, है ना, the height of the bridge will be more than 3 कुतुब मिनार, जो 3 कुतुब मिनार अगर हम बना देख, उससे भी उचा इसका height होगा, a drawing of about 280 meter height has been prepared for the construction of the bridge, इस bridge को construct करने के लिए 280 meter height की एक drawing क्या की गई है, तयार की गई है, कि 280 meter की जो height की ए समाचर प्रदेश में बनेगा, is it clear? जल्दी बता, यह clear हुआ यह, यह आपका उससे भी उचा बनाया जाएगा, यह भी बना नहीं है, यह announce किया गया है, यह आपका बनाया जाएगा, ठीक है, अभी इसका सिर्फ एक drawing प्रिपेर किया गया है, ठीक है, अभी फिलाल आपका golden bridge है, जो भी recently आपका बना था, जो chain up bridge है, यह आपका construct किया जाएगा, ठीक है, यह बता, यह clear हो गया, यह अगले तीन साल में आपका बन के तयार हो जाएगा, अगले तीन साल में यह बन के तयार हो जाएगा, और अगर इसके हम total estimated cost की बात करें, तो something यह 3,159 यह कुछ more than 3000 करोड इसके लिए जो total estimated cost है, वो estimate किया गया है, project किया गया है, और अगले तीन साल में यह क्या होगा, बन के तयार हो जाएगा, ठीक है, अगले तीन साल में, अगले तीन साल में यह आपका बन के तयार हो जाएगा, अब हम बात कर लेते हिमाचल प्रदेश की, अगर हम ह माचल प्रदेश की बात करें, तो इसका happy birthday होता है 25th January को, और इसका formation हुआ था 25th January 1971 में, capital summer इसकी similar है, और winter का capital क्या है, इसकी धर्मशाला है, ठीक है, अगर हम governor की बात करें, तो राजेंद्र अर्लेकर जी इसके governor है, और chief minister की बात करें, तो जैराम ठाकुर जी क्या है, यहा हम, अब map में देख लेते हैं, अगर अब map में देखें, तो यह जो portion आपको देख रहा है, यह क्या है, यह हिमाचल प्रदेश है, है ना, यह क्या है, आपका हिमाचल प्रदेश है, और थोड़ा अगर हम यहाँ पर इसको जूम करके देखें, हिमाचल प्रदेश को, तो यह आपको 局 250 दिख रहा यह he caveatS een अब इसके आगर देखते हैं किया क्या चीजह है मतलब कौन-कौन से अपके राज्जें क्या पॉर्डर से कर रहा यहां पर एक तुप पंझाब हो गया और इधर हड्याना हो गया इधर अगर हम देखे तो ये क्या है यह जमू काशमेर यह जो क्तों हमाचन परदेश के साथ क्या करें और अगर मं में देखे यह पोर्शन आपक जो दिखरार ये क्या है आपका ह Hadi प्रदेश है इस इस लिए बनते हैं जिससे वहां के लोग उस पर ट्रेवल कर सके और क्यों बनते हैं चलिए अब यहां पर आते हैं महाराश्च्राज डॉलताबाद फोर्ट टूबी देवगिरी फोर्ट यह जो नाम बदलने का एक सिलसिला चल रहा है न अभी खतम नहीं हु आपका महाराश्च्रा में और इसका नाम अब बदल दिया जाएगा इसका नाम क्या हो जाएगा इसका नाम देवगिरी फोर्ट हो जाएगा ठीक है क्या हो जाएगा देवगिरी फोर्ट दी से पहले भी था डी से अब भी है तब वो दॉलताबाद था अब यह देवगिरी है ठीक है सो महाराश्च्रा की दौलताबाद फोर्ट का नाम बदल कर क्या कर दिया जाएगा देवगिरी फोर्ट यानि कि देवगिरी किला रख दिया जाएगा इसको याद कर लेजिए दौलताबाद फोर्ट इस एक्वल टू देवगिरी फोर्ट इस इट क्लियर फर्स्ट बायो डाइवर्स्टी पार्क नारी कुन्नमन अपना कांग्रा एप वेरी वेल जन रूपा चलिए बताइए हुँ सो महाराष्ट्रा का जो दौलताबाद फोर्ट है यह आपका देवगिरी फोर्ट में बदल जाएगा ठीक है महाराष्ट्रा तौरिज्म मिनिस्ट्री हैं उन्होंने वीस है कि इनाब करेंगे देवगिरी फोर्ट में इनका नामचेंज कर देंगे यहznा ओर्स के पास में कहां पर एर्श्रा के नाम बदल दी आ रात // दीया था है उर्णाबाध का ये और उगाबाद के पास to situated है यह अधन बश्चान हो जाएगा अब और अंगा बाद का नाम है इसका नाम दयाक किया जाता है को अर्व राष्टि विरासत इसमारक है और इसको और इसको सर्वे आप इंडिया की दोरह इसको मेंटेन किया जाता है इसका रख रखाओं किया जाता है इसकी देख्रेख किजाती यह नाम क्या है दॉलताबाद पोर्ट नया नाम देवगिरी है और और अरंगाबाद के पास यह आपका situated है exactly सांभाजी नगर ठीक है चलिए अब आते हैं आगे देखते हैं बात करते हैं महाराष्ट्रा की अगर हम महाराष्ट्रा की बात करें तो इसका happy birthday कब होता है first May को जिस दिन हम लोग महाराष्ट्रा डे celebrate करते हैं तो इसका formation हुआ था first May 1960 में हुआ था capital इसकी मुंबै ठीक है capital क्या है मुंबै और अगर हम बात करें राजपत का नाम करता विपत्थ हो गया वेरी वेल जैन यह अभी हम लोगों ने थोड़ी दिन पहले ही पढ़ा था ओस्मानाबाद धाराश्यू वेरी वेल जैन है मिया का बाला महेश नगर ओके वेरी गुड चलिए सारे नाम आपजों को यादे हैं अब यहाँ पर आते हैं मैप में देखते हैं ये क्या है ये महारास्ट्रा है है ना ये क्या है आपका महारास्ट्रा है और थोड़ा इसको जूम करके देख लेते हैं महारास्ट्रा के आसपास कौन कौन है ठीक है ये पोर्षन क्या है ये महारास्ट्रा है आपको देख रहा है ये पूरा पोर्षन क्य करें तो यह पर बात करें यह आपका आनप्रदे से यह आपका आनप्रदे और इधर के अगर हम क्या है करनाच का यहां पर यह आपका दामनेंट दियू है और यह आपका गुजरात है ठीक तो यहां पर आपको दिखा क्या-क्या यहां से बॉर्डर शेयर कर रहें एक आपका यहां पर यह दामन दियू है यह आपका गुजरात है यह पूरा मुंबई है यहां पर गोवा है यह आपका करनाचका है यह तेलंगाना है और उधर आपका 36 गढ़ है और सबसे उपर क्या है यह मत्विदेश क्लियर हो गया यह सभी वो इस्टेट है क्या करें जो इस्ते बॉर्डर शेयर कर रहें ठीक है हाँ ठीक यह क्लियर हो गया चलिए कि अब यहां पर आते हैं यह क्या है नेशन गिर्स इस्त फॉस्ट डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व इन तमिल लाजू राष्ट को तमिल लाजू में अपना पहला डुगोंग सन्रक्षर रिजर्व मिलाए डुगोंग क्या है जिसको सी काओ बोलते हैं इसके हाबिटेट की कभी है मतलब जहां पर यह रहते हैं तो इसके हाबिटेट की क्या है और इसको वल्लेबल काटेगरी में भी रखा गया है तो राश्ट को तमिल नाजू में अपना पहला डुगॉंग सरक्षर रिजर्व मिला है ठीके तो अगर आपसे एक्जाम में पूछा जाए कि कहां पर मतलब हमारी कंट्री में कहां पर डुगॉंग कंजर्वेशन रिजर्व इस्टैबलिस किया गया है सेटप किया गया है तो आप क्या बताओगे तमिल नाजू ठीके क्या क्या चीज़े आपको याद करनी है सिर्फ एक चीज फर्स टनामसित जानते कि सिपवेशन फीकाई के नामसे जानते हुक पढ़ा होगा उनक्गोण के नामसे जानते यह ब्रक्षित किया जाएगा तंक बंडस रखा गया है ठीक है और इंडियन माइलड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर इसको इस कैटेग्री में रखा गया है और यह कहां कहां पर आपका पाया जाता है मोस्ट इंपोर्टिंच अगर हम बात करें तो गल्फ ऑफ मनार गल्फ ऑफ कच और अंदमान और निकोब इसको इन्होंने इस्टैबलिस किया है ठीक है किसने किया है तमिल नादू ने किया है क्या किया है इंडिया का जो पहला जुगॉंग कंजर्वेशन रिजर्व है इसको इन्होंने इस्टैबलिस किया है कहां पर किया है गल्फ ऑफ मनार में ठीक है मतलब यह एक्स्टिंट ह कंट्रीज फर्स्ट जुगॉंग कंजर्वेशन रिजर्व इंदी पाक वे कवरिंग दा कोस्टल वार्टर ओफ तंजावुर एंज पादुकोट्टाई डिस्ट्रिक्ट विथ एन एरिया औफ 448 स्क्वाइर किलोमीटर ठीक है तमिल नाटों ने जुगॉंग कंजर्वेशन रिजर्व इन्होंने क्या किया है इस्टैबलिस किया है क्लियर हो गया ध्यान से सुनिएगा तमिल नाटों ने जो कंट्री का पहला जुगॉंग कंजर्वेशन रिजर्व है इसको कहां पर बनाया है पाक वे पर बनाया है जहां पर जो कोस्टल व याहां तक कोई डाउट है तो बताइए जल्दी बताइए अगर कोई डाउट है तो बताइए और क्लेर्ड ूबताईए इसका इसमें कोई डाउट है तो बताईए नमेलागी कि 17 वार्श एंक्चुरिये वेर रिपात नहीं चलिए आगे देखते हैं सेप्टेंबर 2021 में गवर्मेंट ऑफ तमिल नाजु ने एक आइडिया इनिसियेट किया था जुगॉंग कंजर्वेशन रिजर्व का कि हम इसको पागबे रिजन में क्या करेंगे इस्टैबलिस करेंगी जिस से हमारा जो जुगांग इस्पासी से जो इंडेंजर है इसको क्या करेंगे abca तमिल नाजू के मरीन हैबिटेट में क्योंकि इनके रहने के लिए जो एक हैबिटेट चाहिए वह आपका तमिल नाडू में पाया जाता है अगर हम किसी को प्रोटेक्ट कर रहें किसी को कंजर्व कर रहें तो जरूरी है उसका जो एक हैबिटेट है जहां पर वह सर्वाइब कर सकता है वह इन्वार्मिट उसको प्रोवाइट किया जा सके तो ये जो हमारा सी का उए इसको आइस को थो हैवेटट है क्या किया जारा हैains畫 चैनल couldn कि अपना आडिया जो इनका था बैने इनिसियेट किया था किम इसको पा्नnational करेंगे इस्टैबलिस करेंगे जिससे हमारा जो इंडेंजर्ड जुगॉंग इस्पीज है ना उसको उन तमिल नादू में प्रोटेक्ट करेंगे और अगर हम प्रेजन टाइम की बात करें तो एराउंड टूपोर्टी जुगॉंग इंडिया में क्या है प्रेजेंट है टेकर जो फैब्रेबल इन्वार्मेंट है वो यहीं पर पाया जाता है ठीक है तो जादा कर यह नाजू की बात करें तो इसका फॉर्मेशन कभ हुआ था 26 January 1950 में हुआ था ठीक है 26 January 1950 में इसका formation हुआ था capital क्या है इसकी capital chain नहीं है ठीक है capital इसकी क्या है capital chain नहीं है governor की बात करें तो आर्यन रवी है और चीफ मिनिस्टर कौन है M.K. स्टैलीन है यह आप लोगों को यादी होगा है ना formation 26 जैनवरी 1950 में हुआ था governor आर्यन रवी है चीफ मिनिस्टर M.K. स्टैलीन है और अगर हम सीट की बात करें तो यूनी कैमरल सीट 234 है लोग सबसी 39 है और राज सबसीट 18 है और हाई कोर्ट यहाँ पर कौन सा है मद्रास हाई कोर्ट है इसट क्लियर हाँ वन एमंग यू इस दर और इनकी एंके स्टैलीन के और चोबाग्रॉफी है परेवेल जन यह क्लियर हो गया चलिए मैप में देख लेते हैं अगर हम मैप की बात करें तो यह जो पोर्शन आपको देख रहा है यह क्या है यह तमिल नाजू है क्या है तमिल नाजू यह आपको देख रहा है यह क्या है यह तमिल नाजू है अब यहाँ पर देखते हैं यह तमिल नाजू ठीक यह क्या है पूडू चेरी यह है आपका केरला ठीक है और यह क्या है आपका करनाच का एंड इस वन इस आंप्रदेश यहाँ पर आपको क्या किया दिखाए कांप्रदेश दिखाँ करनाजका दिखा केडला दिखाऊ और यहां पर यहां किया है पूरा तमिलचू रे scoras प्रेश ठीकशी एच्वाइड और जुक्त है अपने डीया के मेर तमिल-नाजू का पर हैं यहां पर है यहां पर यहां वार्य कंपनी बनी है जिसको महारत्य कंपनी का स्टेटस मिला है वो हमारा R.E.C. Limited है गया इसको याद रखिएगा खी अर्धित लिम्ही इस्टेटस महारत्य कंपनी मतलब महारत्य की बातकरित एक डर्जा ह difficultαιॹ इसको इस initiative को start किया गया था जहां पर government क्या करती है जो companies होती है उनको महारत्न का दर्जा देती है जिससे आगे चलके वो जो companies है मतलब यह expect किया जाता है कि आगे चलके वो एक बड़ी company में खुद को convert कर लेगी तो REC Limited यह 12th company है जिसको महारत्न कंपनी का status मिला है ठीक है सो REC Limited महारत्न कंपनी का दर्जा पाने वाली बार्मी कंपनी बन गई है और यह जो महारत्न का जो title दिया जाता है यह आपका 2009 से start किया गया था यह एक दर्जा होता है जो companies को हमारी government देती है तो 12th company to get महारत्न कंपनी status is equal to REC Limited है ना हाँ जी rural electrification company सो यह आपके जो REC Limited है यह 12th company बन गई है जिसको महारत्न कंपनी का status दिया गया है क्लियर हुआ कल 71 number question का answer क्या है क्या था 71 question चलिए यहां पर आते हैं 11 जो हमारी महारत्न कंपनी अल्रेडी है वो कौन कौन सी है एक आपका है power finance corporation है ना दूसरा है हमारा भारत है alphabeticals लिंचेख भारत पेत्रॉलियुम corporation Els लिंट देड हिंदुस्तान सींपनी कॉपड испशन लिमतेट इंडियन और कॉरपरेशनन si toxic पावरbon Smileessel еERS हो गई है до 12 महारत्रेड разм एशाल्री लिखा हुई यह यह सारे नाम से आप व्ल लिम्टेट के बारे में पता है भारत पेट्रोलियम कोर्पेशल लिम्टेट के बारे में पता है कोल इंडिया लिम्टेट गेल हिंदुस्तान पेट्रोलियम इंडिया नौयल एंटी पीसी ONGC and Power Grid and अथोगो को इसलिया है क्योंकि Maida से कौन से महारत में कपनी नहीं है तो आप marta या नहीं होगा या फिर आप से पूखेंगे इन rifle से हैं तो जो जाना पेजाना नाम लगएगा वह आंसर होगा है ना दोंसे कोई भी कुष्चन में पूखा जा हो सकता है इसलिए यह नाम आपको याद होने चाहिए अगर जाना प्याइजाना नाम आंसर ओगा नया नाम है तो नहीं होगा ट्लिरूर हो गया बताइए क्लिए हुआ हा इनके नाम आपको याद करने ठीके हाँ exactly इनका जो annual turnover है वो तेन साल में 25,000 करोन के अबब होना चाहिए चलिए ये clear हो गया अब REC की बारे में थोड़ा discuss कर लेते हैं न अगर हम REC की बात करें Rural Electrification Corporation Limited इसका पूरा नाम क्या है Rural Electrification Corporation Limited इसका foundation हुआ था 25 जुलाई 1963 1969 में मतलब आज से 53 साल पहले 53 years ago इसका formation हुआ था 25 जुलाई 1969 में ठीक है Headquarter इसका कहाँ पर है New Delhi New Delhi में इसका Headquarter है और इसकी जो CMD है उनका नाम क्या है विवेक कुमार देवांगन यह हम लोगों ने पढ़ा भी था है ना विवेक कुमार देवांगन यह की क्या है चेयरमैन और मैनेजिंग डिरेक्टर तो आरीजी का फुल फॉर्म क्या है रीजी का फुल फॉर्म है Rural Electrification Corporation Limited ठीक है होकी इंडिया इनको पेचानते हैं आप लोग कुछ जाने पेचाने से लग रहे हैं ओकी चलिए पढ़ते हैं इनका नाम है दिलीब तिरके है ना इनका नाम क्या है इनका नाम है दिलीब तिरके and he is a former Indian होकी captain and a member of the gold medal winning team at the 1998 Asian Cup और इनको होकी इंडिया का प्रेसिडेंट एपॉइंट किया गया है और पहली बार ऐसा है कि किसी मतलब किसी खिलाडी को है ना और किसी captain को होकी इंडिया का प्रेसिडेंट बनाया गया है इनका नाम क्या है इनका नाम है दिलीब तिरके यह याद रखिएगा इनका नाम दिलीब तिरके है और इनको हॉकी इंडिया का president a point किया गया है यह former इंडिया हॉकी captain भी रह चुके है और इसके अलावँ जो gold menland winning team थी 1998 ash annual game में उसकी यह member भी रह चुके है थीक है तो तो इनका नाम दिलीब तीरके है और इनको होकी इंडिया का प्रेसिडेंट एपोइंट किया गया है इस एक्जाम में पूछा जा सकता है कि रिसेंटली जो होकी इंडिया के प्रेसिडेंट बने है जो former sport person और Olympian रह चुके उनका नाम क्या है तो उनका नाम है दिलीब तिरके और पहली बार ऐसा हुआ है कि मतलब इसके history में इसके इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि कि किसी sport person को मतलब किसी खिलाडी को या फिर किसी Olympian को होके इंडिया का president बनाया गया तो यह आपका एक्जाम में expected question है ठीक है नाम क्या है इनका दिलीब तिरके याद रखिएगा दिलीब तिरके इनका नाम है और जब गोल्ड मेडल जीता था इंडिया ने 1998 Asian Cup में उस टाइम यह इसके member थे और यह captain भी रह चुके है होके इंडिया अगर इनकी हम बात करें तो तिरके has a record of 412 international matches as a defender in his career spanning more than 15 years तो इन्होंने 15 साल की करियर में 412 नतराष्ट्री मैच खेले हैं कितने 412 412 international matches इन्होंने प्ले किये हैं अपने 15 साल से भी ज्यादा के करियर में ठीक है यह नहीं पूछा जाएगा अगर नॉलिज में रखिएगा अब यहां पर आते हैं होकी इंडिया की अगर हम बात करें होकी इंडिया का foundation हुआ था 2019 में और इसका जो अफिलेशन रेट है वो 2011 है ठीक है है यह चीफ executive officer है और अगर हम वाइस प्रेसिडेंट की बात करें है ना वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो यह आसिमा अली और है सूमान न अगुपता है और सेक्रेट्री कौन है वोलाणाज सिंग है और आमेंस coach ग्रहम्रेज हैं विमेंस coach जेस कौप मैं है और इन हो और इसने मतलब कि इंडिया ने इंडियन 허की थेडिरेशन को क्या किया है रिप्लेश किया पहले इंडियन के नाम से था 1925 में स्टैब्लीश हुआ था 2008 तक यह इंडियान होकी फेडरेशन के नाम से था दिन 2009 में इसको होकी इंडिया कर दिया गया इस इट क्लियर है जिसका नाम है हमर बेटी हमरमान है यह चतिस गर्ला के लेंड़ में हैं हमर बेटी हमर इसको किस ने लॉंज किया है 36 गवर्मेंट ने लॉंज चिया ठीक है के वह एक था रेंग्पेन को लॉंज करेंगे महिलाओं की Safety को ध्यान में रखते युई और जिसका नाम क्या है हमर बेटी हमरमान है ना हमर बेटी हमरमान ये क्या है यह हुं जिसको 36 गवर्म Gesetzent के द्वारा लॉंच किया गया इसकंटब होता है आर डॉच्टर आवर आनर नमतलब हमारी बेटी हमारा संबन है न अगरम महिलाओं की जो safety है उसको ध्यान में रखा जाएगा ठीक है objective क्या है इसका to create awareness on safety measures among school and college going girls and priorities and prioritize registration and investigation of women related crimes यहाँ पर जो भी school या फिर college लड़किया जाती है उनकी safety को ध्यान में रखा जाएगा और जो भी women's related crime का जो भी मतलब वो होता है registration होता है उसको पहले क्या किया जाएगा उसको priority दी जाएगी उसका investigation पहले किया जाएगा ठीक है तो यहाँ पर पूरी तरीके से महिलाओं के सुरक्षा का उनकी safety का क्या किया जाएगा ध्यान रखा जाएगा और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए 36 गर्वर्मेंट ने इस initiative को launch किया है जिसका नाम है हमर किया जाएगा like legal rights क्या है good touch bad touch क्या है sexual crimes क्या होते इस सभी चीजों के बारे में उनको पढ़ाया जाएगा उनको knowledge दी जाएगी जिससे वो अपनी safety और अपना protection खुद भी कर सके और बाकी लोग भी क्या कर सके इसके बारे में वह जाग रोख हो कि कैसे मैंलाओं के safety का ध्या पता होना चाहिए कि क्या चीज उनके साथ सही हो रहा है क्या उनके अधिकार नहीं है तो इस तभी चीजों के बारे में क्या किया जाएगा इस कंपेंड के अंदर उन सभी लड़कियों को उसके बारे में knowledge दी जाएगी उनको पढ़ाया जाएगा ठेक है और इसके अलावा एक help line number भी इसू किया जाएगा इस campaign के अंडर जिससे लड़कियों को कभी भी अगर help की जरूरा थो तो वो इस help line number पर call कर सकती है इस इट clear जल्दी बताइए clear हो गया चलिए अब 36 गवर्मेंट के कुछ और स्कीम से जो लॉंज किये गये थे बस एक नाम एक बार मतलब गोठू कर लेते ही कि कौन-कौन से नाम है रोजगार मिशन 36 गड़ श्री धनवंत्री जनरिक मेडिकल स्टोर स्कीम 36 गड़ कौशल्या मात्रित्व योजना मुख्य मंत्री मितान योजना राजियु गांधे ग्रामीन भूमिहिन क्रिशी मजदूर नया योजना सहीद महेंद्र कर्मा तेंदू पत्ता संग्राहक सामाजिक सुरक्षय योजना इंद्रान वन मितान योजना और इसके लावाव भी बहुत सारी स्कीम से जिसको 36 गड़ गवर्मेंट ने लांच किया है और यह रेसेंट स्कीम से है ना जो पिछले 6-7 महिने में यह सारी स्कीम सम लोगों ने पढ़ी थी तो यह रेसेंट स्कीम से इसके पढ़ा था नम लोगों ने लोग मन्थन है ना लोग मन्थन भी तो पढ़ा था लोग मन्थन क्या था सैटर्डे को लोगों ने लोग मन्थन पढ़ा था अधी स्टार्टिंग में भी बढ़ा था वह लोग मन्थन था यह आरोग मन्थन मतलब जन लोग का मतलब होता है जन मैंने पता है ना आरोग हमारी health से रिलेटेड होता है और यह आरोग मंथन है तो मिनिस्टर करेंगे जो आरोग मंथन जी ने आरोग मंधन को क्या किया इनागरीट किया ठीक है तो आयूसमान भारत जन आरोग योजना के चार साल पूरे होने के ओकेजिन में आरोग मंधन क्या किया गया इनागरेट किया गया मनसुक मंडाविया जी के द्वरा क्लियर हो गया जल्दी बताईए यह क्लियर हुआ जगदीब धंकर जी चलिए यह जो स्कीम है यह क्या प्रोवाइट करेगा इच्पिल प्रोवाइडर हेल्थ कवर ओफ फाइप लैक रूपीज एन वल्नेरेबल फैमिली यह जन आरोग योजना की जिसमें पता है जो भी फैमिली इनको पांच लाग रुपए तक क्या किया जाता है एमाउंट फिनेंसल असिस्टेंस प्रोवाइट किया जाता है न यह हेल्थ कवर प्रोवाइट करता है पाइप लैक रूपीज तक का एंबली एंड एमस अट बेनिफि 2018 में 2018 में यह लॉंच किया गया था ठीक है 2018 में यह लॉंच किया गया था और अभी इसके चार साल पूरे हो गया है इस वजह से यह आपका आरोग मंतल लॉंच किया गया यह जो जन आरोग यूजना है 23rd September 2018 में लॉंच किया गया था जिसमें 5 लाग रुपय का पर फैमिली परियर हेल्थ कवर प्रवाइट किया जाता है और इसमें एक टार्गेट रखा गया है कि हम 10 10.74 करोन से भी ज्यादा पूर पीपल को क्या करेंगे यह हेल्थ कवर प्रवाइट करेंगे ठीक है बस इतना सही अब आते हैं नेक्से टाइन पर यहां पर आपके लिए होमवर्क नहीं है आप से खुश्चन है अगर आप अभी बता देते हैं तो ठीक नहीं बताते हैं तो आपके लिए होमवर्क है यह जो सांस है है ना हम लोगों ने पढ़ा था बेंगलूरू करनाठका ने लौंच किया अब यहां पर इसी से रिलेटेड इसी को कनेक्ट करते हुए हमारी नेक्स्ट एडलाइन है हमारा जो एक पोर्टेबल डिवाइस है है ना पोर्टेबल डिवाइस नाम क्या है इसका सांस है ना यह जो पोर्टेबल डिवाइस है सांस यह अब असम भी यूज़ करेगा ठीक to decrease neonatal death जो neonatal death है उसको decrease करने के लिए असम क्या करेगा जो यह पोर्टबल डिवाइस सांस है इसको क्या करेगा यूज करेगा ठीक है चलिए आगे देखते हैं नहीं आते यह आपका एक्जाम में भी आया हुआ है सांस के बारे में कुश्चन पूछा गया था चलिए फिर आप बेंगलूरू-based startup across its hospital यह क्या है आपका एक एयर प्रेशर मसीन है जिससे oxygen प्रवाइट किया जाता है मैंना भी आपको बताया था ना कोविट पैंडमिक के टाइम पर यह आपका करनाट का बेंगलूरू ने लांच किया था इस पोर्टबल डिवाइस को अब असम गवर्मे अगर हम सांस के बात करें यह पोर्टबल नियोनेटल कॉंटिन्यूस पॉस्टिव एयर प्रेशर है जिसको जो भी इनफैंट्स होते हैं जो छोटे बच्चे होते हैं उनको क्या किया जाएगा ऑक्सिजन प्रॉइट किया जाएगा यह एक तरीके का ब्रीधिंग सपोर्ट प्रॉइट करता है ठीक है यह आपका होस्पिटल वगएरा में अल्रीडी प्रॉइट किया गया है इसको ट्रेवल के टाइम भी क्या कर सकते हैं यूजज कर सकते हैं क्योंकि यह आपका करने के लिए ठीक है अगे शिली बाकी यह इस मसीन को डेवलब करने के लिए जो इन एक्सेल टेकनोलोजी इन्होंने क्या किया है सेंटर पॉर सेलूलर एंड मॉलीकुलर प्लेटफ़ॉर्म में इसको इंगुबेट किया है और समरेद हेल्थ किया है कि वो इस पोर्टेबल डिवाइस को यूज करेंगे ठीक है सोसल अवेर्नेस एंड एक्संट तो नीट्रिलाइस सक्सेस्फुली तो नीट्रिलाइस नीमोनिया सक्सेस्फुली नीमोनिया भी तो है ना उसमें चलिए अब यहां पर आते हैं एक बार फटा-फट से प्रवाइट करने के लिए हमारी जो गवर्मेंट है वो 30 बिलियन डॉलर क्या करेगी इन्वेस्ट करेगी बस इतना याद करना है 30 बिलियन डॉलर है ना 4G और 5G कनेक्टिवीटी को हर गाउं में प्रवाइट करने के लिए हमारी गवर्मेंट 30 बिलियन डॉलर एमांट क्य कि गाओं में मतलब जो हमारी rural areas हैं वहाँ पर 4G और 5G connectivity provide करने के लिए हमारी government क्या कर रही है 30 billion dollar amount invest कर रही है जिसे हर जगा गाओं के हर एक कोने-कोने में आपका 4G और 5G network क्या हो available ठीक है चलिए योग्या and next Dr. M. Srinivas ठीक है इनको क्या किया गया है इनको director appoint किया गया है तो दसेंटाल government has appointed M. Srinivas as the director of the aims aims की जो नए director बने हैं इनका नाम क्या है इनका नाम M. Srinivas है और इन्हों ने Dr. Randeep Guleria को replace किया ठीक है एं स्री निवास यह क्या बने है इन्हों ने क्या किया है इन्होंने Dr. Randeep Guleria को replace किया है clear हो गया Dr. Randeep Guleria को replace करके M. Srinivas यह aims के नए director बने है is it clear कौन बना है और इन्होंने किसको replace किया है यह आपको याद करना है ओके चलिए अब यह कुछ questions है इसका answer आप लोग कर लीजिएगा ने तो कल की class में इसको हम लोग discuss करेंगी जूलन गोस्वामी है ना बहुत थी जाना पहचाना नाम है इन्होंने भी क्या कर दिया है retirement announce कर दिया है ठीक है तो जूलन गोस्वामी इन्होंने भी क्या किया है इन्होंने retirement announce कर दिया है अगर हम इनकी बात करें तो sees the only one who ball 10,000 balls in one day international cricket in women's cricket history so women's cricket history में 10,000 ball बराने वाली यह पहली महिला बनी है नाम क्या इनका जूलन गोस्वामी और इन्होंने भी क्या किया है retirement announce कर दिया है इसके अलावा अगर हम बात करें तो 5G service यह हमारा first October से क्या किया जाएगा इंडिया में launch किया जाएगा पीम मोदी जी ने announce किया है कि वो क्या करेंगे first October से 5G service को इंडिया में launch करेंगे ठीक है और सबसे important हमारी जो last headline है वो यह है कि जो चंडिगड एरपोर्ट है है ना यहां पर एक और नाम चेंज हुआ है और इसका नाम चेंज हो कि क्या हो जाए सहीद भगत सिंग एरपोर्ट कर दिया जाएगा clear हो गया तो जाती जाते एक और नाम चेंज हो गया स्टार्टिंग भी हम लोगों ने वह किले से की थी और अभी एरपोर्ट का नाम चेंज कर दिया अब आते हमारे आज के एंसी क्यू सेसन पर जिसमें हम लोग क्या करेंगे तो फटा-फट सी आंसर बताईए चलिए इसका प्रेक्ट आंसर क्या होगा इसका अंसर क्या होगा जल्दी से बताईए इन विच स्टेट पंग लैप सौल महोत महोत फेस्टिवल 2022 इस सेलिब्रेटिट किस राज में 21 इसका अंसर क्या होगा वैरेए इसका जो पैसर वह है सिख्कीं क्या है क्या है सिख्कींकि करेक्ट आंसर सिल्दी इस प्रेसिजिए और आइस यंप eAAAA पाम-अउयल-Elliance के पहले अध्यक्ष के रूप में किसे न्यूक्ट किया गया है अजैं माथूरं अतुल चतुरवेदी मुकूल जोहतगी सुमन बेरी क्या ओका आंसर्वोसलिदी करें एक है वह व्य commentary से उचापुल कहां बनाया जाएगा जम्मो एन कास्मीर सियाचिन ग्लैसियर लद्दाक हिमाचल प्रदेश सियाचिन ग्लैसियर अभी हम लोगों ने पढ़ाता ना सैटलाइट बेस्ट इंटरनेट सर्विस यहां पर क्या किया गया है सेटप किया गया है इसका अंसर क्या इसका अंसर क्या होगा हाली में किस राजसरकार ने दौलताबाद के लिए का नाम बदल कर देवगिरी किला करने की घोश्रा की है तेलंगाना महाराश्ट्रा करनाच का उत्तरप्रदेश इसका अंसर क्या होगा है इसका जो करेक्ट आंसर है महाराश्ट्रा महाराश्ट्रा इस ती करेक्ट आंसर नेक्स्ट कॉस्टन इस इन विच स्टेट इंडियास फर्स्ट जुगॉंग कंजर्वेशन रिजर्व हाज बिन इस्टैबलिज भारत का पहला जुगॉंग संद्रक्षल डिजर्व किस राज में थापित किया जाएगा राजस्थान गुजरात हर्याना तमिल नाजू इसका अंजर क्या होगा इंडियास फर्स्ट जुगॉंग कंजर्वेशन जिसको मुलुक सीकाओ बोलते हैं इसका जो करेक्ट आंसर वह तमिल नाजू है ना क्या है इसका करेक्ट आंसर तमिल नाजू एंड नेक्स्ट कॉस्टन इस हूँ हाज बिन प्राश्पती जग्देब धंकर जी ने लोग मंथन कारिक्रम के तीसरे संसकरण का उदगातन निम्लीकित में से कि की शहर में किया है बेंगलुरू नियू जली गुआ हाटी हैम्धाबाद इसका अंसर क्या होगा बेंगलुरू नियू जली गुआ हाटी एहम्धाबाद १ैरीगुड इसका जो गुआ है वेज गुआ हांसर तो गुएं fairy यह उत्तर प्रपदेश गुजरात राजस्थान महराश्ट्रा क्या होगा इसका गुजरात कि गुजरात इस दी करिक्ट आंसर और नेक्स्ट कूष्चन एक स्टार्टप दौर अविक्सित एयर प्रेशर वायुद आप मसीन सांस का उपयोग करने का निर्ने लिया हैं तुरिपुरा वेस्ट बेंगॉल असंब करनाठका वेरी गुड इसका जो करेक्ट आंसर है वो है असम क्या है करेक्ट आंसर असम इस दे करेक्ट आंसर नेक्स्ट कुष्चन इस विच अब फॉलोइंग स्टेट गवर्मेंट हैस डिसाइड़ टू लॉंच अ कंपेंड और विमिन्स सेथी टाइटल हमर बेटी हमरमान निमलिकि आंसर है वो है 36 गड़ 36 गड़ इस दी करेक्ट आंसर ओके चलिए यहां पर हमारे टॉप टेन कोश्चन कंप्लीट हो गया है अब हमारे आज की होमवर कोश्चन पर और हमारा आज का जो होमवर कोश्चन है वो है रिसेंटली हूँ हाज बेन अपॉइंट इस दी न्यू डि फिर मिलेंगे 12.30 बाओ廁 जिसमें हम लोग क्या डिसकस करेंगे इस पोर्स अभी तक रिक्ता स्पोर्स डिलेटर जो भी नूझ रहे इसको आज के क्लास में 12.30 बजे अम लोग क्या करेंगे डिस्कस करेंगे ठीके ओके सो मिलते हैं आप से पीर साथे बारा बजे तेल देन बबाए गाइस टेक केर थैंक्यू सो मच सब्सक्राइब नाव